Hello everyone, welcome back to my channel Mathematics by Pavan Saxena. कैसे हैं आप सब लोग? आई होप सब अच्छे होंगे। इस कोरोना टाइम में काफ़ी ज़्यादा कंडीशंस वर्स्ट हो चुकी हैं हमारे चारों तरफ। आप सब लोग भी घर पे रहिए, घर पे रहकर ही अच्छे से स्टडी करिए और अपनी स्टडी का भी नुकसान मत होने दीजिए। तो हम यहाँ पर अब लेके आए हैं chapter number 3 various type of quadrilateral class 8 का, और हम बुक सॉल्व कर रहे हैं ओलिवर की maths हंट। इससे पिछली वीडियो में हमने चैप्टर नंबर 1 एंड चैप्टर नंबर 2 को सॉल्व कर दिया है, तो आप पिछली वीडियो में ज़रूर उनको ज़रूर देख लें। और इससे पिछली वीडियो में हमने इसका चैप्टर नंबर 3 का इंट्रोडक्शन भी दिया है कि वेरियस टाइप ऑफ quadrilateral कौन-कौन से हैं, उनकी प्रॉपर्टीज़ क्या हैं और वो कैसे कैसे हम यूज करेंगे आने वाली एक्सरसाइज में। तो ये एक्सरसाइज इसकी स्टार्ट करेंगे। एक ही एक्सरसाइज है इस चैप्टर में, chap 3, और इसकी एक्सरसाइज है 3.1। जो फर्स्ट क्वेश्चन है इसमें दिया हुआ कि what is the difference between an isosceles trapezium and a trapezium. तो इसमें हमें बताना है कि एक आइसोसेल ट्रेपीजियम और एक ट्रेपीजियम में क्या डिफरेंस होता है। तो देखिए, एक आइसोसेल ट्रेपीजियम जो होता है मींस जैसे हमने ट्रायंगल के बारे में पढ़ा है, आइसोसेल ट्रायंगल होता है, उसी तरीके से आइसोसेल ट्रेपीजियम भी होता है। तो यहाँ पर देखिए आइसोसेल ट्रेपीजियम में ट्रेपीजियम सबसे पहले क्या होता है, जिसमें one pair of parallel sides, एक ऐसा quadrilateral, भाई quadrilateral के बारे में पढ़ रहे हैं तो आपको ये तो बेसिक से पता होना चाहिए कि quadrilateral ही होगा। और ऐसा quadrilateral जिसमें एक पेयर हो पैरेलल साइड का and one pair of non parallel side, तो वो कहलाता है हमारा ट्रेपीजियम। ये तो हमारे केवल ट्रेपीजियम के बारे में है। तो हमने ऐसे कि यहाँ पर एक ट्रेपीजियम ये बना दिया ये, तो ये लाइन और ये लाइन आपस में पैरेलल है। एरो से हम इंडिकेट करते हैं कि ये लाइन आपस में पैरेलल है और ये नॉन पैरेलल है। तो ये है हमारा एक सिंपल ट्रेपीजियम। अब आते हैं आइसोसेल ट्रेपीजियम में क्या हो जाता है, इसी में इतना ऐड हो जाता है कि हमारी जो नॉन पैरेलल साइड्स हैं वो आपस में इक्वल होती हैं। तो देखिए यहाँ पर जो आइसोसेल ट्रेपीजियम कैसा बन जाएगा, वो बहुत ही सिंपल सा है, दोनों में कोई खास डिफरेंस नहीं है, बस एक साइड का डिफरेंस है। ये हमारी नॉन पैरेलल साइड बिल्कुल इक्वल लगना चाहिए, तो ये हमारा बन जाएगा आइसोसेल ट्रेपीजियम। ये दोनों आपस में पैरेलल हैं और जो नॉन पैरेलल साइड्स हैं वो आपस में इक्वल हो जाती हैं।
तो ये हमारा पहला क्वेश्चन यहाँ से कंप्लीट हुआ। तो डिफरेंस क्या है इन दोनों में? डिफरेंस है कि in isosceles trapezium one pair of non parallel sides are equal, मतलब जो नॉन पैरेलल साइड्स हैं वो आपस में इक्वल होती हैं, और ट्रेपीजियम में simple one pair of parallel side and one pair of non parallel side. Clear है? नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू पर आते हैं। इन फिगर 3.25 ये हमारा डायग्राम बना हुआ है बराबर में, इसमें हमें बताना है पी क्यू आर एस एक पैरेललोग्राम है, पैरेललोग्राम दिया हुआ है। तो देखिए सबसे पहले हम इसमें इसका एक डायग्राम बना लेते हैं। क्वेश्चन में हमारे पास गिवन है ये, और अगर आपका क्वेश्चन में गिवन नहीं होगा तो आपको डायग्राम बनाना जरूर आना चाहिए, क्योंकि हमारे आधे मार्क्स डायग्राम से ही मिलते हैं। अगर हमने डायग्राम बना दिया है इट मीन्स हमें क्वेश्चन के बारे में नॉलेज तो है, लेकिन हम आगे सॉल्व नहीं कर पा रहे हैं, है ना। तो इसलिए डायग्राम जरूर बनाइए। देखिए ये एंगल दे रखा है 110, एंगल 50 दे रखा है, ये पी का ही पार्ट है, और दूसरा पार्ट है वो 30 दे रखा है। क्लियर है? ये हमारे पास डायग्राम है। अब देखिए इसमें क्या क्या पूछ रहा है, बहुत सारे एंगल हैं। इसमें पूछ रहा है कि हमारा angle P Q O means P Q O हमारे ये एंगल हमें फाइंड करना है। सेकंड एंगल है हमें O S R, O S R मतलब हमें ये वाला एंगल फाइंड करना है। थर्ड एंगल पूछ रहा है इसमें Q R O, Q R O का मतलब हो गया क्यू आर ओ मीन्स ये हमें एंगल फाइंड करना है। सेम डैश मत लगाइएगा क्योंकि सेम डैश का मतलब होता है कि वो एंगल आपस में इक्वल हो गए। एंड एंगल हमें फाइंड करना है R Q S, R Q S ये हमें लास्ट एंगल फाइंड करना है। देखिए हम कैसे कैसे एंगल फाइंड करेंगे, बहुत ही आसान है। आपको प्रॉपर्टीज के बारे में जरूर पता होना चाहिए, क्योंकि अगर प्रॉपर्टीज आपको पता है तो ये क्वेश्चन आपको बहुत ईजी होने वाला है। देखिए ये एक पैरेललोग्राम है, सॉल्यूशन हम स्टार्ट करते हैं यहां से। Since P Q R S is a parallelogram, parallelogram को हम इस तरह से शॉर्ट में लिख सकते हैं, दो लाइन पैरेलल ड्रॉ करके उसमें जीएम लगा के। क्लियर हो गया? तो हमें ये पता है कि ये पैरेललोग्राम है, इट मींस ये जो लाइन है वो इसके पैरेलल होगी। सो पी क्यू लाइन पैरेलल होगी एस आर के, तो यहां से हम एरो से दिखा दें इसे इंडिकेट करके। क्लियर हो गया? अब इसके बाद अगर ये लाइन पैरेलल है तो यहां पर हमारा ये पी एस जो लाइन है वो भी पैरेलल होगी क्यू आर के, तो and P S line parallel होगी क्यू आर के।
क्लियर? अगर ये लाइन पैरेलल हैं तो देखिए जब दो लाइन पैरेलल होती हैं तो ये हमारी पी एस और क्यू आर हो गई, और इसमें ये तीसरी लाइन ट्रांसवर्सल है मीन्स पी आर। तो यहाँ पर जो कॉर्नर पे एंगल बने होते हैं वो आपस में इक्वल होते हैं, ये आपको पता होगा, इसका नाम होता है अल्टरनेटिव इंटीरियर एंगल। तो यहाँ से हमारा जो एंगल 50 है वो एंगल हमारे बराबर होगा क्यू आर ओ के। तो ये हमारा जो थर्ड वाला नंबर है वो हमारा निकल के आ जाएगा यहाँ से। देखिए कोई सा भी पहले हम कोई सा निकाल सकते हैं, इसमें कोई भी बाउंडेशन नहीं बनी हुई। तो यहाँ पर हम स्टार्ट करते हैं। तो एंगल ओ पी एस, जो भी एंगल लेते हैं वो हमेशा बीच में रहता है, इसका भी ध्यान रखिएगा कि हमसे ओ पी एस या एस पी ओ लिख सकते हैं, बराबर होगा एंगल ओ आर क्यू या क्यू आर ओ के। क्लियर? और यहां से हम शॉर्ट में लिख दे रहे हैं alternative interior angle, A for alternative, I for interior और ए फॉर एंगल। तो हमारे पास ओ पी एस की वैल्यू है दी हुई 50 डिग्री, तो हमारा एंगल जो है क्यू आर ओ निकल के आ गया, मीन्स हमें पहला आंसर मिल गया क्यू आर ओ 50 फाइनल। अब इसके बाद देखिए ये हमारा एंगल 50 डिग्री आ चुका है। अब हमें ये और ये निकालने, तो हम इस पर टिक लगा देते हैं। अभी हमें ये तीन एंगल फाइंड करने हैं, P Q O, P Q O ये वाला एंगल भी फाइंड करना है अभी हमें, और हमें फाइंड करना है O S R, O S R ये भी फाइंड करना है, और आर क्यू एस ये हमें ये वाला एंगल भी फाइंड करना है। तो देखिए अभी हमें इतना एंगल पता लग चुका है, ये अपोजिट एंगल है, पूरा एंगल P और पूरा एंगल R अपोजिट एंगल है पैरेललोग्राम के। अपोजिट एंगल पैरेललोग्राम के होते हैं आपस में इक्वल। तो यहां पर हम लिखेंगे since opposite angles of a parallelogram are equal, क्योंकि ये इक्वल होते हैं आपस में, तो इसलिए हमारा एंगल जो P होगा वो इक्वल होगा एंगल R के। P की वैल्यू देखिए 50 और 30 को ऐड कर दीजिए, तो यहाँ से P की वैल्यू है 80 डिग्री, तो हमारा एंगल पूरा R जो आ गया वो आ जाएगा 80, है ना। अब हमें क्यू आर ओ पता है, मतलब हमें इतना सा एंगल पता लग चुका है, ये है 50, तो इट मीन्स ये पूरा 80 है तो ये पूरा 30 रह गया। तो यहां से हम लिख सकते हैं हैंस एंगल ओ आर एस या S R O O R S equals to हो जाएगा, पूरा हमारा 80 डिग्री है, ये हमें पता है 50 है, तो ये आ गया हमारा 30 डिग्री। क्लियर हो गया होगा यहां तक। इसके बाद देखिए हमें निकालना है ये वाला angle O S R। O S R कैसे निकलेगा? देखिए इस ट्रायंगल में अभी हमने ये भी एंगल पता कर लिया 30 है, ये एंगल 100 है, तो हमारा ये एंगल आसानी से निकल के आ सकता है। तो देखिए इन ट्रायंगल ओ एस आर में हम इसमें एंगल सम प्रॉपर्टी लगा दें, तीनों एंगल का सम 180 डिग्री होगा। तो यहां से देखिए O R S, O S R और S O R, तो angle O S R plus O R S plus R O S. देखिए पहले बीच में एस आया है, फिर आर आया है, फिर ओ आया है, कोई भी रिपीट नहीं हुआ है, बस ये लेटर आगे पीछे हुए हैं, तो इनका भी ध्यान रखिएगा आप, कहीं कोई एंगल रिपीट मत कर दीजिएगा। ओ एस आर हमें पता नहीं है, ये हमें फाइंड करना है। ओ आर एस अभी हमने निकाला है यहाँ से 30 डिग्री का आया है, और आर ओ एस क्वेश्चन में दे रखा है कि वो 110 का है, इक्वल्स टू हो जाएगा 180। ओ एस आर को हम यही छोड़ेंगे, इसके हमें वैल्यू फाइंड करनी है। ये 110 और 30 हो जाएगा 140, इसे ले जाएंगे हम राइट हैंड साइड में, हो जाएगा माइनस का, तो हमारा एंगल ओ एस आर की वैल्यू आ जाएगी 40 डिग्री। ये हमारा सेकंड आंसर भी कंप्लीट हो गया। अब हमें निकालना है आर क्यू एस या पी क्यू ओ, इन दोनों में से एक किसी एक को निकालेंगे। तो देखिए इस ट्रायंगल में आर ओ क्यू में ये इसका एक्सटीरियर एंगल है, ये एक्सटीरियर एंगल, यहां पर हम इसे 50 लिख दें, ये एक्सटीरियर एंगल अपने दोनों इंटीरियर अपोजिट एंगल के सम के बराबर होगा बाय एक्सटीरियर एंगल थ्योरम। ये हमारा ट्रायंगल है, ये एक्सटीरियर एंगल हमेशा अपने दोनों इंटीरियर अपोजिट एंगल के सम के बराबर होता है। तो देखिए इन ट्रायंगल आर ओ क्यू में using exterior angle theorem angle R O S बराबर होगा ओ क्यू आर या आर क्यू ओ, कुछ भी लिख सकते हैं हम, ओ क्यू आर और R Q O, O Q R plus angle R Q O. देखिए आर क्यू एस या आर क्यू ओ एक ही बात है, तो आर ओ एस हमारा 100 डिग्री है प्लस ओ क्यू आर, अभी हमें फाइंड करना है, हम, हम ओ क्यू आर की जगह एस क्यू आर या आर क्यू एस भी ले सकते हैं, ये दोनों एंगल ही सेम है, तो इसे हम लिखते हैं R Q S plus R Q O, sorry ये रिपीट हो गया हमारा, ओ क्यू आर और, अ, ओ आर क्यू होगा, ये, ये रिपीट हो गया है, ओ आर क्यू होगा। और ओ आर क्यू की वैल्यू अभी हमने फाइंड की है यहाँ पर, ओ आर क्यू कितना है हमारा 50 डिग्री। अब इस 50 को लेके आ जाएंगे इधर, माइनस का हो जाएगा, तो ये हमारा थर्ड आंसर आ गया, angle R Q S equals to 50 degree. अब हमें निकालना है, ये बचा हमारा P Q O, P Q O ये एंगल हमें फाइंड करना है कितना होगा। अब देखिए हम इस ट्रायंगल में भी लगा सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर हमारा ये 110 है, तो ये अंदर वाला एंगल भी कितना होगा 110, वर्टिकली अपोजिट एंगल से। अब इस ट्रायंगल में हम एंगल सम प्रॉपर्टी लगाएंगे यहाँ की तरह, तो ये 30, ये 110, तो यहाँ पर जो एंगल आएगा वो आप आसानी से निकाल सकते हैं। एक तरीका। दूसरा तरीका ये है आपका, यहाँ पर जो एंगल बना है वो इसके बराबर होगा क्योंकि ये दोनों आपस में अल्टरनेटिव इंटीरियर एंगल है। तो ओ एस आर ये जो एंगल है वो हमने निकाला है यहाँ पर 40 डिग्री का, तो ये हमारा जो पी क्यू एस जो लास्ट एंगल है या पी क्यू ओ वो भी हमारा कितना होगा, ये आपस में कैसे होंगे बराबर। तो आप दोनों में से किसी भी एक तरीके से कर सकते हैं, दोनों ही सही हैं। तो ये आपका लास्ट वाला पार्ट जो है वो आपका होमवर्क रहेगा। अब इसके बाद थर्ड क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 पर आते हैं। The angles of a quadrilateral are in the ratio three ratio four ratio five ratio six, find the measure of the angles. हमारे पास quadrilateral के एंगल्स दे रखे हैं, वो भी रेशियो में। तो जब भी कोई नंबर आपको रेशियो में दिया हो तो हमेशा आप उसके साथ एक वेरिएबल लगा देते हैं, कोई ना कोई कॉन्स्ट, कोई ना कोई इसमें एक्स वाई जेड कुछ भी हम लगा के उसके साथ में लिख सकते हैं। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 3 हम स्टार्ट कर रहे हैं सोल्यूशन इसका। तो लेट कर लिया हमने, let the angles are, पहला एंगल था हमारा 3, तो हो गया वो 3x, second angle 4x, third angle 5x and the last angle fourth जो है वो हो गया हमारा 6x। जैसा कि वो रेशो में दे रखा था, हमने उसे कन्वर्ट कर दिया एक वेरिएबल लगा के उनको नॉर्मल एंगल्स में। अब नाउ वी नो दैट कि एक ट्राइंगल के तीनों एंगल का सम होता है 180 और जो quadrilateral होता है वो दो ट्राइंगल से मिलकर बनता है, तो वो हो जाता है हमारा एक टू ट्राइंगल। तो उसके quadrilateral का जो सम होता है चारों एंगल का वो होता है 360। तो फर्स्ट एंगल अगर हम एंगल ए मान लें, सेकंड एंगल बी मान लें, थर्ड एंगल सी मान लें और फोर्थ एंगल को डी मान लें, तो ये 360 हो गया। क्योंकि अब यहाँ पर डायग्राम तो बना हुआ नहीं है, तो आप अपनी तरफ से कुछ भी लेट कर सकते हैं, है ना, क्योंकि अब ए बी सी डी लिया है हमने, तो यहाँ पर छोटा सा एक नमूना जरूर दिखाना होगा सैंपल। तो ये हमारा एक quadrilateral हो गया, इन चारों एंगल का सम 360 होता है। अब एंगल ए जो है हमारा वो 3x है, अब इसे हम 4x, इसे 5x and last one is 6x equals to 360। Easy है, 4 3 7, 7 5 12, 12 और 6 हो गया 18, तो ये हो जाएगा 18x equals to 360। और आप लीनियर इक्वेशन को सॉल्व करते हुए आए हैं, आपको पता है यहाँ पर जो x के साथ में 18 है वो कहाँ चला जाएगा, मल्टीप्लाई में नहीं, ध्यान रखिएगा कि मल्टीप्लाई का नंबर है ये, ये जाएगा हमारे डिवाइड में, और डिवाइड से हम इसे कैंसिल करेंगे तो एट टू एटीन टू जा थर्टी सिक्स, तो यहाँ पर x की वैल्यू जो आ जाएगी वो हो जाएगी 20। यहाँ पर आप डिग्री या कुछ भी मत लगाइएगा क्योंकि ये x है और x का हमें पता नहीं है कि क्या दिया हुआ है। अभी हम एंगल फाइंड करने वाले हैं, तो एंगल A इक्वल्स टू है हमारे पास 3x, तो 3 इंटू एक्स की वैल्यू 20, तो 23 जा 60। तो अब हमारे पास एंगल आ गया, अब हम यहाँ पर इसकी डिग्री लगा सकते हैं। एंगल B है हमारे पास 4x, तो 4 इंटू ट्वेंटी, तो सेकंड एंगल आ जाएगा हमारे पास 80। थर्ड एंगल है हमारे पास C जो है वो 5x, तो 5 इंटू ट्वेंटी, तो ट्वेंटी फाइव जा 100, तो सेकंड लास्ट थर्ड एंगल आ गया हमारे पास 100। And the last angle is six x, तो 6 इंटू ट्वेंटी, ट्वेंटी सिक्स जा वन हंड्रेड ट्वेंटी, तो ये हमारे पास आ गया डी एंगल 120। आप ऐड कर सकते हैं, देखिए इन्हें 120 में 80 ऐड करेंगे 200, 300 और 360, चारों एंगल का सम हमारे पास 360 ही आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 4 है। क्वेश्चन नंबर 4 है हमारे पास इन फिगर 3.26, फिगर हमारे बराबर में दिया हुआ है। A B C D is a parallelogram, ये एक पैरेललोग्राम दिया हुआ है। B D is the diagonal, B D इसका डायगोनल है। हमें बताना है is A D equals to B C, क्या A D equals to B C होगा? यस, आपने प्रॉपर्टीज पढ़ चुके हैं पैरेललोग्राम की। क्यों होगा? क्योंकि opposite angle of the parallelogram are equal, that's why AD equals to BC. Second है DC equals to AB, DC equals to AB, yes DC equals to AB क्यों होगा? क्योंकि ये भी अपोजिट साइड्स हैं पैरेललोग्राम की, और हमें पता है कि opposite side of the parallelograms are equal.
Is B D equals to D B? Why? B D and D B आपस में इक्वल है? यस। बी से डी तक जाइए, डी से बी तक जाइए, डिस्टेंस है ये। डिस्टेंस आप चाहें किसी भी डायरेक्शन में जा रहे हो उसमें से निगेटिव नहीं आती है। तो यहाँ पर बी डी या डी बी, जैसे कि हमने अगर बी डी नाप लिया फाइव तो डी बी माइनस फाइव आएगा, तो ऐसा कुछ भी नहीं होगा। तो ये हमारा आपस में इक्वल होगा। इसके बाद इस triangle A B D congruence C B D, A B D and C B D क्या आपस में कॉन्ग्रुएंस होंगे? तो कॉन्ग्रुएंस होने के लिए आपको पता होना चाहिए कि तीन चीजें बराबर होना चाहिए, और तीन चीजें बराबर अगर हो जाएंगी तो वहां से वो कॉन्ग्रुएंस हो जाएगा। तीन चीजें कौन कौन सी हैं? पहला है आपका एंगल साइड एंगल, दूसरा है साइड एंगल साइड, फिर है साइड साइड साइड, और लास्ट है राइट एंगल हाइपोटेनस पर साइड। तो इन तीन चीजों में के अलावा ये हमारा चौथा रहता है आर एच एस। तो ये हम इसका कम यूज करते हैं क्योंकि R H S, R H S जो होता है इसमें एक एंगल आता है, एक साइड और एक साइड आ जाती है, तो ये मतलब ये इसी में काउंट कर लिया जाता है, लेकिन ये अलग से होता है, तो ध्यान रखिएगा इसका। तो ये फोर टाइप्स हैं हमारे, इससे हम ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंस करते हैं। अगर इनके हमारे सारे पार्ट बराबर हो जाते हैं तो वो ट्रायंगल आपस में क्या हो जाएगा, कॉन्ग्रुएंस। तो कॉन्ग्रुएंस आप इसे खुद करिएगा क्योंकि ऊपर की तीन चीजें हम बराबर कर चुके हैं, तो हम इसे आसानी से कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, question number five. The length of each diagonal of a quadrilateral is ten centimetre. Quadrilateral दिया हुआ है और quadrilateral का कोई भी नाम नहीं दिया हुआ है। उसके डायगोनल जो है, दो each diagonal, length of each diagonal is ten centimetre, प्रत्येक डायगोनल टेन सेंटीमीटर है। Diagonal also bisect each other at right angle, diagonal एक दूसरे को राइट एंगल पर कट भी कर रहे हैं। तो what is your comment about this quadrilateral? देखिए कितना अच्छा दिया है, प्रॉपर्टीज दी हुई है और आपको ये बताना है कि इसमें कि वो किस टाइप का डायगोनल quadrilateral है। डायगोनल है टेन सेंटीमीटर का और दोनों आपस में बराबर है। पहले हम एक रफली डायग्राम बना लें। देखिए हम पैरेललोग्राम बना रहे हैं, लेकिन जरूरी नहीं है वो जो आए वो पैरेललोग्राम ही बनेगा। ये हमने एक रफली डायग्राम बना लिया है A B C D. A C जो लाइन है वो बराबर है बी डी के और कितना है टेन सेंटीमीटर। डायगोनल आपस में इक्वल है, तो देखिए डायगोनल आपस में इक्वल होते हैं रेक्टेंगल के। और इसके बाद ये diagonal also bisect each other at right angle, और ये डायगोनल एक दूसरे को राइट एंगल पर कट कर रहे हैं। अब डायगोनल इक्वल थे तो हमारे दिमाग में आया क्या कि वो रेक्टेंगल भी हो सकता है। अब इसके डायगोनल एक दूसरे को 90 डिग्री के एंगल पर काट रहे हैं, तो 90 डिग्री के एंगल पर काटते हैं। एक तो होता है हमारा रोम्बस और दूसरा होता है हमारा स्क्वायर। इन दोनों के डायगोनल आपस में एक दूसरे को 90 डिग्री के एंगल पर कट करते हैं। अब देखिए कि आंसर क्या होगा। भाई हमारी जो प्रॉपर्टीज क्वेश्चन में दे रखी हैं वो सब सेटिस्फाई करना चाहिए। तो यहां पर देखिए डायगोनल्स इक्वल हैं और 90 डिग्री के एंगल पर कट कर रहे हैं। तो ये प्रॉपर्टी केवल स्क्वायर में होती है कि उसके डायगोनल भी इक्वल होते हैं आपस में और वो आपस में एक दूसरे को 90 डिग्री के एंगल पर कट करते हैं। तो हमारा जो आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? आंसर रहेगा स्क्वायर। समझ रहे हैं आप? देखिए क्योंकि स्क्वायर रेक्टेंगल में डायगोनल इक्वल होते हैं लेकिन वो 90 डिग्री के एंगल पर कट नहीं करते हैं। रोम्बस में 90 डिग्री के एंगल पर कट करते हैं लेकिन आपस में इक्वल नहीं होते हैं। तो स्क्वायर में ये दोनों चीजें होती हैं, इसलिए आंसर रहेगा हमारा स्क्वायर। क्वेश्चन नंबर सिक्स में एक डायग्राम दे रखा है, तो पहले हम यहाँ पर एक डायग्राम बना लेते हैं। ये हमारे पास एक एल एम एन ओ एक पैरेललोग्राम दे रखा है और एक छोटा सा पैरेललोग्राम और दे रखा है इसी के अंदर एल सी बी ए। ये भी पैरेललोग्राम है और ये भी पैरेललोग्राम है और इसमें ये एंगल एम जो दे रखा है वो 75 डिग्री का है। हमें एंगल फाइंड करना है एंगल एल ए बी, मतलब ये वाला एंगल फाइंड करना है हमें, और दूसरा एंगल फाइंड करना है हमें angle A B C, means A B C, हमें ये वाला एंगल फाइंड करना है। क्लियर हो गई बात अब ये? चलिए देखिए सॉल्व कैसे करते हैं, बहुत आसान है। देखिए अब ये एक पैरेललोग्राम है तो एल एम लाइन हमारी पैरेलल होगी ओ एन के, और ये भी पैरेललोग्राम है, इसका मतलब है एल सी लाइन पैरेलल होगी ए बी के। क्लियर हो गया। अब यहां से देखिए, since L M N O and L C B A are two parallelogram, hence L M line parallel होगी ओ एन के एंड एल सी लाइन पैरेलल होगी ए बी के। भाई सिंपल है ना कि ये लाइन इसके पैरेलल होगी और ये छोटी सी लाइन इसके पैरेलल होगी, है ना। अब ये एल सी जो लाइन है वो है तो एल एम का ही पार्ट, तो अगर एल सी पैरेलल है तो एल एम भी पैरेलल होगी। तो इसका मतलब है ये ए बी लाइन अगर एल सी के पैरेलल है तो ए बी लाइन एल एम के भी पैरेलल होगी, और अगर ए बी लाइन एल एम के पैरेलल है तो ए बी लाइन ओ एन के भी पैरेलल होगी होगी। तो देखिए इसलिए ए बी लाइन पैरेलल होगी एल एम के एंड ए बी पैरेलल होगी ओ एन के। मतलब हमारा ये है कहने का कि ये लाइन, ये लाइन, ये लाइन तीनों आपस में कैसी हैं, सब पैरेलल हो चुकी हैं। अब देखिए क्वेश्चन का आंसर कितना आसानी से मिलने वाला है हमें। ये 75 तो ये भी 75, क्योंकि opposite angle of the parallelogram are equal. Now angle M equals to angle O equals to 75 degree. भैया एम की वैल्यू तो हमें पता है ना, क्यों बराबर होंगे, क्योंकि अपोजिट एंगल्स ऑफ पैरेललोग्राम है, ये आपस में इक्वल होते हैं। एंड ये देखिए ये दोनों लाइन आपस में पैरेलल हैं और ये दोनों एंगल साइड साइड बने हुए हैं, तो ये दोनों एंगल आपस में इक्वल होंगे और इनका रीजन होगा करस्पॉन्डिंग एंगल। तो angle O equals to angle A, और ए का नाम आप ये लिख सकते हैं एल ए बी, अभी हम ए लिख रहे हैं, इक्वल्स टू 75 डिग्री। रीजन क्या रहेगा, रीजन रहेगा करस्पॉन्डिंग एंगल। तो यहां पर आप ए का पूरा नाम लिख सकते हैं, angle L A B equals to 75 degree. पहला आंसर हमारा हो गया। दूसरा है ए बी सी, ये एंगल निकालना है। ये एक पैरेललोग्राम है ये वाला, और इस पैरेललोग्राम में ये एंगल एल के बराबर होगा, तो हमें क्या चाहिए, एल। पैरेललोग्राम में एडजेसेंट एंगल का सम होता है 180, तो यहां से हम एल भी आसानी से निकाल सकते हैं। In a parallelogram angle L plus angle M equals to होता है 180। क्या होता है ये, सम ऑफ एडजेसेंट एंगल। तो यहां से हमारा एल निकल के आ सकता है, तो एल को हमने यहीं छोड़ा, एम की वैल्यू पता है हमें 75 डिग्री है, इक्वल में 180 है। इस 75 डिग्री को आप आसानी से पहुंचा सकते हैं राइट हैंड साइड में, माइनस का हो जाएगा, और यहां से हमारे पास एल की जो वैल्यू आ जाएगी वो हो जाएगी 105। हमें क्या करना है, हमें निकालना है बी। तो हम यहां से लिख सकते हैं कि angle L equals to angle B equals to 105, reason रहेगा opposite angle of parallelogram, opposite angles of parallelogram. तो आप बी का नाम लिख सकते हैं पूरा, angle A B C equals to 105। Clear, समझ में आया? समझ में आया हो तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि वीडियोस में आप कमेंट नहीं करते हैं। कमेंट प्लीज़ कमेंट ज़रूर करा करें, कमेंट करके नीचे बताया करें कि आपको क्वेश्चन समझ में आया या नहीं आया, या आपको किस क्वेश्चन पे किस पॉइंट पर कहाँ पर प्रॉब्लम आ रही है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, क्वेश्चन नंबर 7।
क्वेश्चन नंबर सेवन हमारे पास है A B C D is a parallelogram, if the ratio of two sides, two side किस लिए दिया हुआ है, क्योंकि हमें पता है कि पैरेललोग्राम की अपोजिट साइड बराबर होती हैं, तो हमें यही दोनों साइड्स का रेशियो दिया हुआ। थ्री रेशियो टू है and perimeter is one twenty metre. Find the length of the side of the parallelogram. देखिए बहुत आसान है, जो हमारी साइड दे रखी है उनका रेशियो दे रखा है, तो हम उन्हें पहले लेट कर लें कि साइड जो दे रखी है उन्हें क्या हो जाएगा, three x and two x. तो let the sides of the parallelogram are, तो पहली साइड ले लें हम इसे three x and second one is two x. और क्वेश्चन में हमारे पास पैरामीटर भी दे रखा है, पैरामीटर है 120 मीटर। अब देखिए पैरामीटर का फॉर्मूला क्या होता है, देखिए रेक्टेंगल और पैरामीटर, रेक्टेंगल और पैरेललोग्राम दोनों का पैरामीटर सेम होता है, क्योंकि रेक्टेंगल में भी ये लेंथ होती है, ये ब्रेथ होती है, ये लेंथ होती है, ये ब्रेथ होती है, और पैरेललोग्राम में भी ये लेंथ है, ये ब्रेथ है, ये लेंथ है, ये ब्रेथ है। पैरामीटर का मतलब क्या होता है, चारों ओर की माप, हमें सब तरफ का ऐड करना होता है। तो देखिए L plus B plus L plus B, L plus B plus L plus B, तो सेम ही रहता है, तो इसलिए दोनों का फॉर्मूला भी सेम रहता है, इसलिए पैरामीटर का फॉर्मूला हो जाएगा two into L plus B equals to one hundred twenty. अब यहां से हम लेंथ की वैल्यू लगा दें, यहां से थ्री एक्स, ब्रेथ की वैल्यू लगा दें टू एक्स, और इक्वल में चलेगा हमारा वन हंड्रेड ट्वेंटी। तो देखिए यहां से हो जाएगा थ्री और two five x equals to one hundred twenty. ये हो जाएगा टू फाइव जा टेन, और टेन चला जाएगा यहाँ पर मल्टीप्लाई में था और इधर आ जाएगा डिवाइड में, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो गया, तो यहाँ से x की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास ट्वेल्व। हमें निकालना है length of the side of the parallelogram, तो लेंथ हो जाएगी लेंथ ऑफ साइड, देखिए थ्री एक्स है तो थ्री इंटू ट्वेल्व, ट्वेल्व थ्री जा हो गया thirty six metre, two into twelve तो ट्वेंटी फोर मीटर। तो ये हमारा आंसर हो गया सेवन क्वेश्चन का। क्लियर हो गया होगा आपको आई होप। तो क्वेश्चन नंबर एट पर आते हैं। देखिए एट दिया हुआ है, prove that diagonal of the parallelogram will divide the parallelogram into two congruent triangles. बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट भी है। देखिए क्वेश्चन नंबर एट हमें प्रूव करना है कि एक पैरेललोग्राम है और इसका एक डायगोनल इसे दो कॉन्ग्रेंट ट्रायंगल्स में डिवाइड करता है। आप कोई सा भी डायगोनल मिला सकते हैं, आप इसको भी मिला सकते हैं, ठीक है। तो आप ये मत सोचिएगा कि मैंने ये मिलाया तो आप यही मिलाया। लर्न नहीं करना है आपको, maths पढ़ रहे हैं आप, maths समझिए अच्छे से, जहां समझ में नहीं आए वहां मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, है ना। तो हमारे पास ये हमें पता है कि ये ए बी सी डी एक पैरेललोग्राम है और बी डी इसका डायगोनल है। हमें प्रूव करना है कि ये दोनों आपस में कॉन्ग्रेंट हैं। देखिए ऐसे क्वेश्चन में हम क्या करते हैं, हम गिवन से स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन में हमें गिवन क्या था, गिवन है हमारे पास कि A B C D is a parallelogram, है ना। और पैरेललोग्राम में आपको पता होना चाहिए कि अपोजिट साइड्स आपस में बराबर होती हैं, है ना। और हमें टू प्रूव में लिख देंगे अब इसके बाद कि हमें प्रूव क्या करना है। प्रूव करना है हमें कि ए बी डी कॉन्ग्रेंस है, ये triangle A B D congruence है सी डी बी के। अब हम सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। तो देखिए हमें कॉन्ग्रेंस प्रूव करना है। कॉन्ग्रेंस प्रूव करने के लिए आपको बताया था मैंने पिछले भी पीछे कि आपके फोर टाइप्स हैं आपके, तो फोर टाइप में से आप कुछ भी कर सकते हैं। तो देखिए जो हमारा इसमें लग पाएगा हम वही करेंगे। तो हम सबसे पहले इन दोनों ट्राइंगल्स को ले लें, इन ट्राइंगल ए बी डी जिसमें हम चर्चा करने वाले हैं और सी डी बी। सबसे पहली ए बी और डी सी आपस में इक्वल हैं। रीजन क्या रहेगा, क्योंकि ये साइड्स ऑफ पैरेललोग्राम है और साइड्स ऑफ पैरेललोग्राम इक्वल होती हैं। Second thing, A D equals to B C, ये भी आपस में बराबर है क्योंकि साइड्स ऑफ द पैरेललोग्राम है। और लास्ट है जो हमारा बी डी बराबर बी डी, देखिए दोनों ट्राइंगल में आ रहा है ये बी डी इसमें भी और इसमें भी, तो ये हमारी साइड क्या हो जाएगी, कॉमन। देखिए जितना आपका ये इंपॉर्टेंट है उतना ही आपका ये इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपको रीजन नहीं पता है तो आपको कैसे पता लगा कि ये बराबर है आपस में, तो इसलिए इसका ध्यान रखिएगा क्योंकि मार्क्स इसी में मिलते हैं। तो देखिए हमने क्या करा, बाई हमने तीन साइड बराबर की हैं, तो बाई एस एस क्राइटेरियन हमने इसका यूज करा है, triangle A B D congruence हो गया हमारा सी डी बी का, और यही हमें प्रूव भी करना था। तो यहां से देखिए कितना आसान क्वेश्चन था और इंपॉर्टेंट भी था। अगला है question number nine, A B C D is a parallelogram. If P, Q, R, S are the midpoint of the side A, B, B, C, C, D, D, A respectively, then prove that P, Q, R, S is also a parallelogram. तो देखिए यहाँ पर एक पैरेललोग्राम हमारे पास दे रखा है और उनकी साइड्स का मिड पॉइंट भी जब मिलाया तो वहां पर एक नया पैरेललोग्राम बनेगा, ये हमें प्रूव करना है। तो ये क्वेश्चन नंबर नाइन, अच्छे क्वेश्चंस हैं और आप ध्यान से समझिएगा तो आप तो अच्छे से भी समझ में आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पर हमारे पास सबसे पहले ये ए बी सी डी एक पैरेललोग्राम दे रखा था और इसके बाद कुछ मिड पॉइंट दे रखे थे, P Q R S are the mid point. तो P मिड पॉइंट है ए बी का, Q मिड पॉइंट है बी सी का, और ये डी सी का मिड पॉइंट है R, और इधर मिड पॉइंट है S, और इनको मिला दिया गया है। तो यहाँ पर अब जो बन रहा है ये, ये जो बना है हमारा पास quadrilateral, ये पैरेललोग्राम है, ये हमें इसमें प्रूव करना है। तो देखिए स्टार्ट करेंगे हम। सबसे पहले हमारे पास गिवन में क्या था हम वो लिखेंगे। क्वेश्चन में हमारे पास गिवन में दे रखा है कि ये एक पैरेललोग्राम है, A B C D is a parallelogram, और P Q R S mid point है and P Q R and S are the mid point of, देखिए लाइन से लिखिएगा, A B, B C, C D and D A, और लास्ट में रेस्पेक्टफुली हम इसलिए लगाते हैं कि क्रम से P का ए बी, Q का B C, R C D है, C D का और S D A का मिड पॉइंट है। टू प्रूव हेडिंग डालेंगे और टू प्रूव में लिखेंगे हम कि P Q R S is a parallelogram. हमें ये प्रूव करना है कि ये क्या है, एक पैरेललोग्राम है। तो अब हम लिखेंगे सॉल्यूशन। हमारे ये गिवन और टू प्रूव हो चुके हैं। अब देखिए सॉल्यूशन कैसे होगा। हमें ये प्रूव करना है कि पी क्यू आर एस एक पैरेललोग्राम है। तो किसी भी quadrilateral को पैरेललोग्राम प्रूव करने के लिए उसका एक पेयर अपोजिट इक्वल और पैरेलल प्रूव कर दिया जाए तो वो पैरेललोग्राम बन जाता है। जैसे कि अगर ये ए बी सी डी, ये हमारा पी ए बी सी डी एक पैरेललोग्राम दे रखा है, अगर हम ये नहीं दे रखा है तो अगर हम ए बी और सी डी सी को आपस में इक्वल कर दें और पैरेलल प्रूव कर दें तो ये पैरेललोग्राम बन जाएगा। तो वैसा ही हम करेंगे इसमें। देखिए हम इस ट्रायंगल को और इस ट्रायंगल को करेंगे कॉन्ग्रुएंस, जिससे कि हमारा ये S R line P Q के बराबर होगी। आधा काम हमारा यहां से कंप्लीट होगा। तो देखिए in triangle P B Q and S D R या आर डी एस, सबसे पहले हमारा क्या है बराबर, देखिए AD लाइन CB के बराबर है, AD अगर CB के बराबर है तो AD का हाफ भी CB के हाफ के बराबर होगा। भाई अपोजिट साइड है, अपोजिट साइड्स ऑफ पैरेललोग्राम। समझ में आ रहा होगा आपके। AD का हाफ, देखिए AD जो लाइन है उसका मिड पॉइंट है S, तो AD के हाफ को आप AS भी लिख सकते हैं और DS भी लिख सकते हैं, लेकिन हमें AS की जरूरत नहीं है, हमें जरूरत है DS की। तो हम क्या लिखेंगे यहां से, DS, ठीक है, और CB के हाफ को लिखेंगे हम BQ। हमें जो जरूरत है हम वही लेंगे। तो ये हमारी पहली चीज बराबर हो गई। सिमिलरली इसी तरीके से AB लाइन DC के बराबर है, तो AB का हाफ PB DC के हाफ DR के बराबर होगा। तो हम लिख दें यहां से PB बराबर DR, PB equals to DR। समझ रहे हैं आ रहा। अब इसके बाद देखिए एंगल D बराबर होगा एंगल B के, opposite angle of the parallelogram, angle D equals to angle B। इसके आगे आप चाहें लिखना चाहें तो लिख सकते हैं कि AB का जो हाफ होगा वो बराबर होगा CD के हाफ के, और AB का जो हाफ है वो है हमारे पास PB, और CD का जो हाफ है वो हो गया DR। क्लियर? तो यहां से देखिए हमने D बराबर B क्या है, ये क्यों कह रहा है, क्योंकि ये अपोजिट एंगल्स हैं ऑफ पैरेललोग्राम के। तो यहां से देखिए हमने एक साइड बराबर की, दूसरी साइड बराबर की और तीसरा एंगल बराबर किया, मतलब हमने बराबर किया by side angle side criterion. तो ऐसे ऐसे हमने triangle P B Q congruence कर दिया हमने ट्राइंगल आर डी एस के। अगर ट्राइंगल कॉन्ग्रुएंस हो जाता है तो उनके करस्पॉन्डिंग पार्ट्स आपस में बराबर होते हैं, तो ये हमारा एस आर जो लाइन है वो पी बी पी क्यू के बराबर होगा। हेंस एस आर बराबर हो जाएगा पी क्यू के, और ये रीजन लिखेंगे बाय सीपीसीटी। सीपीसीटी का मतलब आपको पता होगा corresponding parts of congruence triangle. हमारा आधा कवर कंप्लीट हो चुका है कि हमने ये साइड इसके बराबर कर दी। अब हमें करना है कि ये इसके पैरेलल भी है। देखिए पैरेलल कब होता है, जब दो लाइन पैरेलल होती हैं तो उनके बीच में alternative interior angle, corresponding angle, ये सब एंगल बनते हैं। तो हमने यहां से पी आर को मिला दिया, ठीक है, पी आर को मिलाने पर हमारे पास ये देखिए, अगर ये दोनों ये ट्राइंगल आपस में कॉन्ग्रुएंस हो गए तो यहाँ पर जो एंगल बन रहा है इसका नाम अगर हम डाल दें वन, और यहाँ पर जो एंगल बन रहा है, ये ट्राइंगल के अंदर की बात चल रही है अभी इन दोनों के, और इसका नाम डाल दें हम टू, तो एंगल वन और टू भी आपस में बराबर होंगे सीपीसीटी से ही। Angle one equals to angle two by corresponding parts of congruence triangle. अब इसके बाद देखिए, ये जो हमने लाइन मिलाई है, ये लाइन मिलाने का मतलब ये है कि अगर ये लाइन तो इसके पैरेलल है, ये हमें पता है, since A B line parallel है सी डी के या डी सी के, तो ए बी लाइन अगर इसके पैरेलल है तो यहाँ पर जो एंगल बन रहा है ये वो इस वाले एंगल के बराबर होगा, अल्टरनेटिव इंटीरियर एंगल। तो एंगल आर पी बी बराबर होगा पी आर डी के। ठीक है, क्यों बराबर होगा? ये है हमारे पास अल्टरनेटिव इंटीरियर एंगल। अब यहां पर हम इसे माइनस कर देते हैं, आर पी बी में से अगर हम टू माइनस करेंगे तो हमारा ये इतना ही एंगल बचेगा। नाउ एंगल देखिए, इस इक्वेशन को इस इक्वेशन में से माइनस कर रहे हैं, इसे डाल दीजिए इक्वेशन नंबर वन और इसे डाल दीजिए इक्वेशन नंबर टू। तो equation second minus equation one, तो लेफ्ट वाले को लेफ्ट में से माइनस करा, angle R P B minus one, एक मिनट, ये वन आप इधर मत देखिए क्योंकि ये थोड़ा सा साइड चेंज हो जाएगी, क्योंकि आर पी बी है तो इसमें से टू माइनस होगा, तो हम इधर साइड में टू लिख लें, इसमें कोई गलती नहीं है। ठीक है, आप एंगल को आगे पीछे बराबर में कर सकते हैं। तो आर पी बी में से हम क्या घटाएंगे, हम टू, और पी आर डी में से घटाएंगे हम वन। देखिए आर पी बी ये पूरा एंगल है, इसमें से हम केवल इतना सा एंगल माइनस कर रहे हैं, केवल टू, तो ये बचेगा हमारा R P Q equals to, और पी आर डी ये पूरा एंगल है, इसमें से वन माइनस कर रहे हैं तो बचेगा पी आर एस। बड़ी मिस्टेक हो रही है, पी आर एस। अब देखिए इस पी क्यू आर एस में, पी क्यू आर एस में ये दोनों अल्टरनेटिव इंटीरियर एंगल हैं, आर पी क्यू और पी आर एस, और अगर ये बराबर हो गए आपस में तो ये दोनों आपस में कैसे हो जाएंगे, अल्टरनेटिव इंटीरियर एंगल और अल्टरनेटिव इंटीरियर एंगल जब बराबर होते हैं तो लाइंस होती हैं पैरेलल। तो यहाँ क्या लिखेंगे हम, they are Alternative interior angle in P Q R S, और अल्टरनेटिव इंटीरियर एंगल बराबर होने पर hence P Q line parallel हो जाएगी एस आर के। इससे आप डाल दीजिए इक्वेशन नंबर ए, क्योंकि वन हमने बना लिया है, इसे डाल दीजिए बी। समझ में आ रहा होगा आप लोगों के। तो फ्रॉम ए एंड बी, अगर ये लाइन आपस में देखिए, ये वाला पेयर हमारा इक्वल और पैरेलल हो गया तो ये हमारा बन गया parallelogram. From A and B P Q R S is a parallelogram. थोड़ा सा क्वेश्चन लेंथ ही जरूर हो गया है, लेकिन इजी है, आप आसानी से समझ सकते हैं कि पहले हमने क्वेश्चन में इस पी क्यू आर एस को हमें पैरेललोग्राम प्रूव करना था। तो पैरेललोग्राम प्रूव करने के लिए हमें एक पेयर इक्वल और पैरेलल प्रूव करना होता है। तो इक्वल और पैरेलल प्रूव करने के लिए पहले हमने इक्वल प्रूव करा, फिर पैरेलल प्रूव करा, फिर इन दोनों के कॉम्बिनेशन हमने प्रूव कर दिया कि ये क्या है, अब एक पैरेललोग्राम है। क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन पर। टेन में क्या दिया हुआ है, the perimeter of a parallelogram. एक पैरेललोग्राम है और उसका पैरामीटर दे रखा है 170 centimetre. One of its side is 5 centimetre more than the other. एक साइड दूसरे साइड से 5 सेंटीमीटर मोर देन मतलब ज्यादा है, मतलब अगर एक 10 है तो दूसरी हो जाएगी 15। Find the side of the parallelogram. तो हम अदर साइड को पहले लेट कर लें, अदर साइड को क्या मान लेंगे हम, एक्स। तो let question number 10, sides of parallelogram. एक साइड हमारी है x और दूसरी साइड हो जाएगी x plus five. Clear हो गया, क्योंकि एक अगर दूसरे से पांच सेंटीमीटर ज्यादा बड़ी है तो एक को आप x मानेंगे, दूसरे को x plus five. Perimeter is 170, तो पैरामीटर इक्वल्स टू 170 सेंटीमीटर। अब ये क्वेश्चन आपका बिल्कुल पुराने क्वेश्चन की तरह हो गया है, इजी हो गया है, सॉल्व कर लेंगे इसे। पैरामीटर का फॉर्मूला होता है two into length plus breadth equals to 170। Length बड़ी वाली होगी, ब्रेथ छोटी वाली होगी, तो लेंथ हो गई x प्लस फाइव और ब्रेथ हो गई x इक्वल्स टू 170। आप चाहें तो इस टू को पहले इस 170 की तरफ पहुंचा सकते हैं अपॉन में, डिवाइड कर देंगे तो टू एट जा सिक्सटीन, वन बचेगा, टू फाइव जा टेन, और यहाँ पर x और x कितने हो जाएंगे, टू एक्स और प्लस का हो जाएगा फाइव। अब यहाँ से प्लस का जो फाइव है उसे भेज देंगे बराबर में, तो वो हो जाएगा माइनस का, तो हमारे पास टू एक्स इक्वल्स टू आ जाएगा एट्टी, और टू कहाँ चला जाएगा, ये x के का साथ छोड़ के चला जाएगा एट्टी के अपॉन में, तो यहाँ से x की वैल्यू जो आ जाएगी वो आ जाएगी फोर्टी।
इसका मतलब है हमारी एक साइड क्या आ गई 40। तो फर्स्ट साइड, या इसे आप ब्रेथ भी कह सकते हैं, वो आ जाएगी 40 centimetre. And the second side वो इससे 4 सेंटीमीटर ज़्यादा है, 5 सेंटीमीटर ज़्यादा है, तो वो हो जाएगी 45 सेंटीमीटर। क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन नंबर 11 दे रखा है, an angle of parallelogram is 20 degree more than the adjacent angle. एक पैरेललोग्राम का जो एंगल है वो उसके एडजेसेंट एंगल से 20 ज्यादा है। Find the measure of all the angles. सारे एंगल निकालने हैं हमें। देखिए कितना आसान क्वेश्चन है। देखिए सब क्वेश्चन जो है आपके प्रॉपर्टीज पे ही डिपेंड है। अगर आपको प्रॉपर्टीज पता है तभी आप कर सकते हैं। नीचे हिंट दे रखा है कि एडजेसेंट एंगल का सम होता है 180, तो आपको ये अगर हिंट पता है तभी आप कर सकते हैं आसानी से। एक एंगल 20 ज्यादा है, तो अगर हमारा एडजेसेंट एंगल ए और बी है, बी और सी है, सी और डी है, डी और ए, ये सारे एडजेसेंट एंगल हैं, तो हम इन दोनों में से किसी को अगर एक को एक्स मान लें तो दूसरा क्या हो जाएगा 20 प्लस एक्स। लेट लिखेंगे, लेट एडजेसेंट एंगल्स, तो एक को हमने मान लिया एक्स और दूसरा उससे 20 ज्यादा है तो दूसरा हो जाएगा एक्स प्लस 20। समझ रहे हैं? एडजेसेंट एंगल का सम होता है 180। सिंस, तो यहाँ पर जो प्रॉपर्टी जो हिंट दे रखी है आप इसका यूज कर सकते हैं, लेकिन आपको पता रहना चाहिए क्योंकि आपको एग्जाम में तो ये हिंट्स मिलने वाली नहीं है, और आपके लिए बेटर रहेगा क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि प्रॉपर्टीज क्या क्या होती हैं। Sum of adjacent angle of a parallelogram equals to 180। तो यहां से पहला एंगल है x, दूसरा एंगल है x plus 20 equals to 180। तो x और x हो जाएंगे हमारे 2x, 20 को भेज देंगे हम बराबर में माइनस में। आप इसी में ऐड मत कर दीजिएगा क्योंकि 20 के साथ x नहीं है तो ये इसमें जुड़े उड़ेगा नहीं। तो 2x इक्वल्स टू हो जाएगा 180 माइनस 20 बचेगा 160। 2 को आप भेज सकते हैं 160 के अपॉन में, तो यहां से हमारे पास x की जो वैल्यू आ जाएगी वो हो जाएगी 80। मीन्स आपका एक एंगल आ गया 80। सेकेंड एंगल निकाल सकते हैं यहां से आप 80 प्लस 20, दूसरा एंगल कितना आ जाएगा आपका 100 डिग्री। क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि सारे एंगल निकालने हैं। अब आपको पता होना चाहिए कि एक पैरेललोग्राम में अपोजिट एंगल तो बराबर होते हैं, है ना। तो ये हमारा फर्स्ट एंगल 80 है, सेकंड एंगल 100 है, थर्ड एंगल इसी के बराबर होगा तो थर्ड एंगल भी होगा 80।
और फोर्थ एंगल होगा हमारा सेकंड एंगल के बराबर, तो फोर्थ एंगल लिख दें इसी के आगे चाहें, equals to second angle equals to 100 degree. तो ये हमारे सभी आंसर आ चुके हैं। क्लियर हो गया होगा। क्वेश्चन नंबर 12 पर आते हैं। One angle of a parallelogram is 60 degree, find the measure of all the remaining angles. हमें सारे एंगल निकालने हैं और हमारे पास एक एंगल दे रखा है 60 डिग्री। देखिए बिल्कुल इसी की तरह है, हमें एडजेसेंट एंगल वाली प्रॉपर्टी लगानी है हमें इसमें। देखिए मैं हिंट दे रहा हूं, आप इसको स्वयं करेंगे। क्वेश्चन नंबर 12 है, यहाँ पर एक डायग्राम बना लीजिए आप रफली, कुछ भी नाम दे सकते हैं उसे, पी क्यू आर एस दे दीजिए, पी क्यू आर एस। एक एंगल 60 डिग्री का है तो हमारा ये हमने लिख लिया 60 डिग्री का, और हमें सारे एंगल निकालने हैं इसके। तो देखिए सारे एंगल निकालने के लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले P और Q का सम क्या होता है 180। अभी हमने इससे पिछले क्वेश्चन में प्रॉपर्टी लगाई है, वही लगा के आप निकालेंगे Q। अब P बराबर होता है R के, क्योंकि opposite angle of the parallelogram are equal, तो आप लिख सकते हैं P इक्वल्स टू R, तो R भी 60 का हो गया। Q equals to X, sum of O opposite angle of the parallelogram are equal, तो हमारा Q आ गया है तो S भी आ गया। तो यहाँ से हमारे क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को भी कर सकते हैं। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, आगे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तब तक के लिए thank you so much, tata, bye bye.